तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ब्याने से 1 महीना पहले ये खिला दो, अडर लेवटी डबल कर लो। मात्र 3 चीज़ें हैं जिनमें एक घरेलू दाल है और 2 फीड सप्लीमेंट है, वो खिलाकर ब्याने से 1 महीना पहले खिलाकर आप अपने पशुओं की जो अडर लेवटी गादी लेवा या हवाना है उसे डबल कर सकते हैं। क्योंकि शीशपाल मलिक है तो don't worry, tension नहीं लेने का, पशुओं की हर समस्या हर बीमारी का इलाज अपने पास है। तो ये 3 चीज़ें कौन सी है और कैसे कब कितनी मात्रा में आपने ये खिलानी है वो सब कंप्लीट जानकारी आज आपको इस वीडियो में दूंगा। तो दोस्तों, अगर आपके पशुओं में भी कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है या तो फिर कोई बीमारी है तो उसके बारे में इस वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स है वहां लिखकर हमें बताइए। मैं उसके बारे में पूरी वीडियो बनाऊंगा, उसकी पूरी डिटेल्स बताऊंगा और उसका पूरा 100% इलाज बताऊंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today farming zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए जिन मेरे भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों, अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, साथ ही हमारे Facebook page today farming zone को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, 1 महीना पहले आप अपने पशुओं को क्या खिलाकर अपने पशुओं की गादी अडर लेवटी को डबल कर सकते हैं वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपने आखिरी महीने में कुछ 4 ज़रूरी बातें ज़रूर करनी है। उनमें पहली ये कि जो भी आप कैल्शियम अपने पशुओं को अभी तक देते आ रहे थे वो बंद कर दीजिए, आखिरी महीने में कैल्शियम नहीं देते हैं। दूसरा, मीठा सोडा भी आपने आखिरी महीने में बंद कर देना है। तीसरा, जौ जो होते हैं वो भी आपने आखिरी महीने में बंद कर देने हैं। चौथा, जो आप अभी तक ड्राई फीड अपने पशुओं को दे रहे हैं वो भी बंद कर देना है और उसकी जगह पर अगर हो सके तो एक ट्रांजिशन मिक्स फीड आती है, बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, तो ये पशुओं का जो आखिरी महीना होता है स्पेशली उसके लिए बनाया जाता है। और इसमें पशुओं को जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है वो सभी चीज़ें मौजूद होती हैं। तो ये अगर आप अपने पशुओं को शुरू कर देंगे तो आपका आधा काम तो अपने आप ही हो जाएगा।
तो दोस्तों अब बात आती है वो तीन चीज़ें कौन सी है जिनको आप अपने पशुओं को ब्याने से 1 महीना पहले खिलाकर उनकी Udder लेवटी डबल कर सकते हैं। तो उसमें पहली एक घरेलू दाल है जिसका नाम है सोयाबीन। सोयाबीन कैसी होती है वो आप सामने स्क्रीन पर उसकी तस्वीर देख सकते हैं। तो दोस्तों ये सोयाबीन आपने डेली 200 से 250 ग्राम अपने पशुओं को देनी है। ये सोयाबीन आप 5 किलो ले आइए और इसको आप एक कढ़ाई में भून कर रख लीजिए देने से पहले, और फिर इसको आप मोटा मोटा पीस लीजिए। ज़्यादा बारीक पाउडर नहीं बनाना है, आटा नहीं बनाना है, मोटा मोटा आपने इसको पीसना है। तो अब जो भी आप संतुलित आहार अपने पशुओं को खिला रहे हैं, यानी कि आपने अगर अपने पशुओं की अच्छी Udder लेवटी बड़ी बनानी है और उनसे ब्याने के बाद दूध भी डबल मात्रा में लेना है, तो आपने अपने पशुओं को संतुलित आहार ज़रूर देना है। संतुलित आहार कैसे बनाना है वो आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें आपने उसमें लेनी है। तो जो संतुलित आहार दलिया बाट बंटा आप अपने पशुओं को खिला रहे हैं उसमें रोज़ की 200 से 250 ग्राम सोयाबीन आपने मोटी दलिए टाइप में पीसकर मिला देनी है। तो एक तो ये चीज़ है। दो जो चीज़ है वो फीड सप्लीमेंट है, उसमें पहला है डी कैट टोटल, जिसकी तस्वीर आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो इसमें 20 पाउच आते हैं छोटे-छोटे, जो कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो ये रोज़ का एक पाउच आपने देना है। और ये दोस्तों आप ब्याने के बाद भी दे सकते हैं। आप 2 किलो ले आइए, 2 किलो में 40 पाउच आ जाएंगे। तो उसमें से 30 तो आप ब्याने से पहले दे सकते हैं और जो बाकी के बचेंगे 10 वो आप ब्याने के बाद भी दे सकते हैं। इससे दूध भी काफ़ी मात्रा में बढ़ता है। तो ये एक पाउच 50 ग्राम का होता है, तो रोज़ का आपने 50 ग्राम डी कैट टोटल अपने पशुओं को पाउडर देना है। ये भी आप जो दाना मिश्रण संतुलित आहार अपने पशुओं को खिला रहे हैं उसमें मिलाकर आपने खिलाना है। बहुत ही आसान है खिलाना भी। तीसरी जो चीज़ है वो भी एक फीड सप्लीमेंट है और उसका नाम है अडर स्ट्रॉन्ग एच, जो कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। जैसा इसके नाम से ही पता चल रहा है अडर स्ट्रॉन्ग एच, यानी कि ये अडर को स्ट्रॉन्ग बनाता है, उसको बड़ा बनाता है, उसकी साइज बढ़ा देता है। तो ये स्पेशली अडर को बड़ा बनाने के लिए ही बनाया गया है। तो दोस्तों ये बहुत ही कमाल की चीज़ है आपके पशुओं का अडर बढ़ाने के लिए। तो ये आपने कितना देना है, ये आपने पहले तो ये जान लीजिए कि रात के समय देना है, क्योंकि ये पानी के साथ काम नहीं करता है। अगर, अगर आप इसको दिन के समय दोगे तो फिर पशुओं को प्यास लगती है, पानी पिलाना पड़ता है, तो उस वजह से फिर इसका सारा असर जाता रहता है। तो ये आपने रात के समय देना है। रात को जब आपके पशु दाना चारा खाकर और पानी पीकर बैठकर जुगाली करने लगते हैं, आराम करने लगते हैं, तब ये आपने देना है रोज़ का 15 से 20 एम एल ही देना है। और ये आपने देना कैसे है, देखो इसको आप रोटी पे चोपड़ कर भी दे सकते हैं, या तो ये खाली सिरिंज में आप भर लीजिए 15-20 एम एल और सीधे पशु के मुंह में, पशु की जीभ के ऊपर धार मार दीजिए, तो बस हो गया आपका काम। तो दोस्तों ये तीन चीज़ें हैं जिनको अगर आप ब्याने से 1 महीना पहले अपने पशुओं को खिला देंगे तो आपके पशुओं का जो अडर लेवटी है, गादी है, लेवा है या फिर हवाना है, वो, वो डबल हो जाएंगे, उनका साइज़ दुगना हो जाएगा। तो आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी जानकारी दूंगा, उसका पूरा 100% इलाज बताऊंगा। तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, जल्द ही मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you.